सब्सक्राइब करें GST प्लैटफॉर्म यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें GST और इंकम टेक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए Good morning friends, GST प्लैटफॉर्म के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है जी हां friends, GST के अंदर दिल पर दिल आप लोगों की यानि की Taxpayers की और Professionals की Tension जो है वो बढ़ती जा रही है अब एक और Tension जो आप लोगों के सामने स्क्रीन पे आज मैं डिसकस करने वाला हूँ ये है So Cause Notice for Cancellation of Registration अभी तक आपने बहुत सारे ऐसे So Cause Notice देखा होगा Cancellation के लिए जिसमें Return Non-Failers की Reasons जो है वो दी जा दी जा दी अब ये जो So Cause Notice आया है इसके अंदर Return तो फाइल किया गया है लेकिन उस Return के अंदर XS ITC जो है वो क्लेम कर लिया गया है अब वो XS ITC किस से जादा है याने कि 2A से या 2B से क्या comparison है कोई details यहाँ पर नहीं है Notice भी अभी देखेंगे इसलिए में आपको बार बार ये Rule 21 जो है इसके अंदर Important situations दिये गए हैं जिसके अंदर आपने अगर कोता ही बरती तो आपका number भी suspend हो जाएगा ऐसा ही एक point है point number D जो की बात करता है violates the provisions of Rule 10A बहुत simple सा rule है ये Rule 10A कहता है कि आपको अपना bank account details जिहां friends अपना bank account का details जो है वो registration में update करना है अगर आपने इस rule को comply नहीं किया तो आपका number जो है वो cancel हो जाएगा तो rule 21 जो है बहुत जादा खतरनाक है इस तरीके के provisions यहां दिये गए अगर आपने अगस महिने की tax magazine पड़ा हो तो उसके अंदर भी हमने rule 10A के अंदर जो requirement है bank details को update करने के लिए उसके लिए information share किया अगर आप लोगों ने अभी तक monthly tax magazine का subscription नहीं लिया है तो इन numbers पे call करके whatsapp करके आप magazine का subscription ले सकते हैं अब अगर आप देखेंगे तो यह जो notice आया है इसके अंदर returns furnished by you under section 39 of the CGST Act यह observation है कि excess ITC claimed you are hereby directed to furnish a reply to the notice within 30 days जब यह notice आया उसके 30 days के अंदर आपको इस notice का reply देना है कि आपने 3B के अंदर जो ITC claim किया है वो excess ITC है वो किस वज़े से है उसका जवाब देगे आप अगर आप जवाब नहीं देंगे तो आपका number जो है वो अभी suspend किया गया है 30 days के बाद उसे cancel कर दिया जाएगा और जिसके बाद आपको return अगर आप file करने के लिए allow नहीं किया जाएगा साथ की साथ taxable supply भी आप नहीं कर पाएँगे that means आपका business एक तरीके से stand still पे आ जाएगा तो अब अगर आप देखेंगे जो ये cancellation और suspension के लिए जो situations हैं उसमें सबसे पहला है it does not conduct any business from the declared place नहीं कि जो registration certificate में जो आपने place of business दे रखा है वहां से business अगर आप conduct नहीं करते हैं तो आपका registration जो है cancellation के लिए liable है अगर आप invoice issue करते हैं या bill issue करते हैं लेकिन actually ना तो good supply हुआ है ना services supply हुआ है तो भी आपका number जो है वो cancel कर दिया जाएगा आपने rule 10A का violation किया यह मैंने आपको already बता दिया bank account details किया यह provisions of section 171 जो की anti-profiteering की बात करता है इसके बाद है point number E सबसे important और जिसके basis पे यह notice आया है avails input tax credit in violation of the provisions of section 16 of the act जी हाँ प्रिंट्स अगर आपने section 16 के violation के तहट कोई भी input tax credit claim कर लिया तो वो भी input tax credit गलत होने की वजह से आपका registration जो है cancellation के लिए liable कर दिया गया है under rule 21 तो अब आप अपनी return जो file कीजिएगा बहुत ही सावधामी से करना होगा वो 200 रुपए और 500 रुपए के चक्कर में आपने return जहां गलत करी ITC गलत करा नंबर उठा करके सीधा cancel कर दिया जाएगा furnishes the details of outward supplies in GSTR 1 under section 37 जिया फ्रेंट्स आपने GSTR 1 के अंदर जो details upload किया यानि कि जो liability आपने GSTR 1 में upload करी है एक या एक से ज़्यादा tax period के लिए वो जो की excess है आपने section 39 की valid return के अंदर 3B में declare कि simple term में आपको अगर मैं बता दूँ तो GSTR 3B में अगर किसी एक महीने ये tax period के लिए आपने एक लाख उपई की liability दिखला दी और उसी tax period के लिए GSTR 1 में आपने डेड़ लाख उपई की liability दिखला दी तो आपका number जो है वो cancel किया जा सकता है क्योंकि सरकार को tax आप भरेंगे 3B से जो की होगा एक लाख और सामने वाले को ITC जो आप देंगे वो देंगे GSTR 1 से जो होगा डेड़ लाख उपई तो इस चीज़ को रोकने के लिए तो मिन ने ये formula भी आपको दे रखता है अगर आपने rule 86B का violation किया तब भी आपका registration जो है वो liable है for the purpose of cancelling तो ये जो आपको 7 grounds दिये हैं इस 7 grounds को बहुत अच्छी तरीके से समझना ज़रूरी है क्योंकि एक-एक ground को लेकर के notices जो हैं अब issue होने लग रहे हैं non return filing तो था ही था bank account के वजह से भी notice आने लग रहे हैं input tax credit गलत ले लिया उसके लिए भी आ गया अब आपको इसके बाद जो देहने को मिल सकता है GSTR 1 और 3B के अंदर जो mismatch है उसके वजह से भी notice जल्दी ही मिलेगा अगर आपको table wise filing सीखना है GSTR return के लिए तो अब table wise filing के साथ साथ आपको QRMP से related हरेक information भी हमारे application पे जो courses available हैं वहाँ पर दे दिये गए यहां से आप magazine की details भी ले सकते हैं और different different courses जो हमारे platform पे available है सबसे पहला है GSTR 1 और 3B की filing along with the applicability of rule 364 TDS की returns कैसे file होती है उसका step by step process बताया गया है along with new provisions of TDS उसके बाद अगर आपको appeals related या फिर GSTR के अंदर annual return या refunds related परिशानी है तो इन सारी चीजों के लिए courses जो है application पे available है courses की details और magazine की details के लिए आप इन numbers पे call कर सकते हैं whatsapp कर सकते हैं आपको details दे दी जाए चलिए इस वीडियो को ही end करते हैं आशा करते हैं कि आपको यह point clear हो गया होगा कि GSTR के अंदर अगर आपने exercise ITC claim कर लिया है तो भी आपका number जो है अब cancel हो सकता है इसलिए सावधानी से काम कर ले अगर आपने हमारे channel पे first time tuning किया है तो channel को subscribe करने के यह नीचे दिया गया red color का subscribe दे प्रेस कर लिजे साथ में चो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लिजेगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक regularly पहुंचती रहें Thank you and have a nice day subscribe करें GST platform YouTube channel को और बेल आइकन प्रेस कर लें GST और income tax की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए